Amphetamine. Amphetamine is CNS stimulant and a sympathomimetic drug. अब क्योंकि CNS stimulant है तो इसकी वजह से अलर्टनेस होगी, अरोजल होगा, उसकी वजह से जो कंसंट्रेशन है वो भी इंक्रीज होगी, यूफोरिया होगा, एक्साइटमेंट होगी, उसके साथ साथ स्टीरियो टाइप बिहेवियर होगा, उसके साथ साथ एंजाइटी भी हो सकती है, देयर इज़ रिड्यूस्ड एपिटाइट, भूख थोड़ी लगेगी, उसके अलावा कुछ सिम्पैथोमाइमेटिक एक्शंस है, फॉर एग्जांपल टेकीकार्डिया हो सकता है, उसके अलावा प्यूपिलरी डायलेटेशन वगैरह हो सकती है। तो इसका क्लिनिकल यूज़ जो होगा वो ए डी एच डी की ट्रीटमेंट में, which is attention deficient hyperkinetic disorder, और इसके अलावा नार्कोलेप्सी, सो नार्कोलेप्सी की ट्रीटमेंट में भी amphetamine यूज़ होती है। तो अगर CNS stimulants और साइकोटोमाइमेटिक्स की बात करें तो जितनी भी ड्रग्स हैं इन्होंने क्या करना है, या तो डोपामीन की क्वांटिटीज़ को इंक्रीज़ करना है, या फिर नॉर एड्रेनालिन की क्वांटिटी को इंक्रीज़ करना है, या फिर सेरोटोनिन जिसे फाइव एच टी कहते हैं इसकी क्वांटिटी को इंक्रीज़ करना है। अब डोपामीन, नॉर एड्रेनालिन और सेरोटोनिन को हम कहते हैं कि ये मोनोमाइंस है। सो अगर नॉर्मल पैथोफिजियोलॉजी देखें तो जो नर्व एंडिंग होती है उसके अंदर मोनोमाइन होता है, ये मोनोमाइन वेसिकल्स के अंदर फिलअप होता है, साइनैप्स के अंदर रिलीज होता है। अब मोनोमाइन से डिफरेंट जो है वो प्रोडक्ट्स बन सकते हैं। मोनोअमाइन से सेरोटोनिन बन सकता है जिसे फाइव एच टी कहेंगे, मोनोमाइन में से नॉर एड्रेनालिन बन सकता है और डोपामीन बन सकता है। सो अगर ऐसे न्यूरॉन्स जो कि सेरोटोनिन सिक्रीट कर रहे हैं उन्हें हम कहेंगे they are serotonergic neurons and they are found in the dorsal raphe nucleus. जो नॉर एड्रीनर्जिक न्यूरॉन्स होंगे वो लोकस सेरुलस में मिलेंगे और जो डोपामिनर्जिक न्यूरॉन्स होंगे they are found in the central tegmental area. अब सेरोटोनिन और नॉर एड्रेनालिन जो है वो अपने रिसेप्टर्स के साथ बाइंड करेंगे। इनके जो रिसेप्टर्स हैं वो reticular formation, prefrontal cortex, hypothalamus वगैरह में पड़े हैं और इसकी वजह से अरोजल और इफेक्ट्स जो है वो मूड के ऊपर आएंगे। और जो डोपामीन है वो भी अपने रिसेप्टर के ऊपर बाइंड करेगा और इसकी वजह से क्या होगा कि रिवॉर्ड या प्लेयर की फीलिंग आएगी। और जो डोपामीन के रिसेप्टर्स होंगे वो न्यूक्लियस एक्यूम्बन्स या प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स में होगा। अब जो मोनोअमाइन बच जाएगा वो क्या होगा, रिसाइकल होगा। रिसाइकल किसकी हेल्प से होगा, थ्रू मोनोअमाइन ट्रांसपोर्टर, जिसकी वजह से क्या होगा, ये साइकिल जो है वो कंटिन्यू करेगा। हाँ, इन न्यूरॉन्स के अंदर एक एंजाइम होता है जिसे हम कहते हैं मोनोअमाइन ऑक्सीडेज ए। ये क्या करेगा कि इस मोनोअमाइन को इनएक्टिवेट कर देगा, इसको मेटाबोलाइज कर देगा इनटू एल्डिहाइड इनएक्टिवेटेड प्रोडक्ट्स, जिसकी वजह से साइकिल जो है वो बंद हो जाएगा, मोनोमाइन की जो है कॉन्सेंट्रेशन वो डिक्रीज़ कर जाएगी। सो मोनोमाइन ऑक्सीडेज जो है वो दो तरह के हो सकते हैं, ए भी हो सकते हैं और मोनोमाइन ऑक्सीडेज बी भी हो सकते हैं। अब जो ए होते हैं वो नॉर एड्रेनालिन और साथ साथ सेरोटोनिन को मेटाबोलाइज करेंगे और जो मोनोमाइन ऑक्सीडेज बी होंगे they are going to metabolize dopamine. अब इस केस में हम डिफरेंट ड्रग्स जो हैं वो डिफरेंट लेवल पर दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल जो पहली ड्रग है that is amphetamine. Amphetamine करेगी क्या कि जो मोनोमाइन ट्रांसपोर्टर है इसको ब्लॉक कर देगी और साथ साथ जो मोनोमाइन ऑक्सीडेज एंजाइम है इसको भी ब्लॉक कर देगी। सो Amphetamine जो है वो प्रमोट करेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा मोनोमाइन जो है वो रिलीज़ हो और इस तरह जो है वो मूड फ्रेश होगा। So amphetamine will inhibit the neuronal uptake of monoamine. It's also going to inhibit monoamine oxidase enzyme. Amphetamine के बाद कोकेन है। कोकेन क्या करेगी? It inhibits the action of monoamine transporter. So transporter को एक और चीज़ इनहिबिट करने वाली है, that is cocaine. इसके बाद हमारे पास आ सकता है लिसर्जिक एसिड डाइथिलामाइड, जिसे हम कहते हैं एलएसडी। सो एलएसडी क्या करेगा? It is agonist at serotonin receptor. So serotonin receptors को अगर हम किसी तरह स्टिमुलेट कर दें थ्रू एलएसडी तो हम अगेन जो है एंटी डिप्रेसेंट इफेक्ट जो है वो ले सकते हैं। इसके साथ साथ एलएसडी क्या करेगा? It is also five H T two A receptor agonist, जिसकी वजह से ग्लूटामिनर्जिक ट्रांसमिशन जो है सेरिब्रल कॉर्टेक्स में इंक्रीज हो जाएगी। इसीलिए एलएसडी को कहते हैं it is साइकोटोमाइमेटिक या फिर हैलोसिनोजन। सो एलएसडी के बाद हम फेंसाइक्लिडीन भी यूज़ कर सकते हैं। फेंसाइक्लिडीन क्या है? It is going to block the N M D A glutamate receptor. So अगर N M D A glutamate receptors को हम ब्लॉक कर दें फेंसाइक्लिडीन की वजह से, तो भी हमें हेलोसिनेशंस वाले इफेक्ट्स मिल सकते हैं। So phencyclidine is also psychotomimetic and it is a hallucinogen. So अगर स्पेसिफिकली सिर्फ Amphetamine के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो Amphetamine ने क्या करना है? It's going to block the reuptake of monoamine. इसके साथ साथ ये मोनोअमाइन ऑक्सीडेज एंजाइम को भी इनहिबिट करेगी। इसके साथ साथ मोनोअमाइन ट्रांसपोर्टर को भी ब्लॉक करेगी, जिसकी वजह से होगा क्या कि मोनोअमाइन साइटोसोलिक लेवल्स जो हैं वो इंक्रीज़ हो जाएंगे। न्यूरॉन के अंदर जो मोनोअमाइन था उसके लेवल्स इंक्रीज़ हो जाएंगे और उसकी वजह से होगा क्या, there is reverse operation of monoamine transported. So monoamine transporter का रिवर्स ऑपरेशन होगा। उसके अलावा क्या हो सकता है कि मोनोअमाइन के लेवल्स जो है वो इस बार साइनैप्स में भी इंक्रीज़ कर दें। सो मोनोअमाइन के लेवल्स जो हैं वो साइटोसोल में भी और साइनैप्स में भी दोनों में इंक्रीज़ कर जाएंगे। इसके साथ साथ Amphetamine लेने से there is release of noradrenaline in periphery, जिसकी वजह से सिम्पैथोमाइमेटिक एक्शंस आएंगे। फॉर एग्जांपल टेकी वगैरह हो सकता है, प्यूपिलरी डायलिटेशन एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो फार्माकोकाइनेटिक्स की बात करें तो amphetamine is given orally with a half life of ten hours. इसके अलावा यूरिन एसिडिफिकेशन करने से इसकी रीनल एक्सक्रीशन इंक्रीज हो जाती है। उसके अलावा Amphetamine से मिलती जुलती ड्रग है, this is methylphenidate, it is administered by patch.
क्लिनिकल यूज़ की बात करें, Amphetamine देंगे अटेंशन डेफिशिएंट हाइपरकाइनेटिक डिसऑर्डर की ट्रीटमेंट में और narcolepsy which is day time sleeping. So अगर टॉक्सिसिटी और साइड इफेक्ट्स की बात करें तो Amphetamine की वजह से aggression, restlessness, insomnia, paranoia, anorexia, weight loss वगैरह हो सकते हैं। इसके अलावा साइकोटिक स्टेट्स, हैलुसिनेशंस वगैरह हो सकती हैं, डिपेंडेंस, डिहाइड्रेशन, हाइपरथर्मिया जिसे एम डी एम ए कह सकते हैं, हाइपरटेंशन हो सकती है, सडन डेथ हो सकती है उन पेशेंट्स में जिनमें प्री एग्जिस्टिंग कोई कार्डियक डिजीजेज वगैरह हैं। सो अगर हम सारे cns stimulants या साइकोटोमाइमेटिक्स को समराइज़ करें तो कुछ ग्रुप्स बन सकते हैं, जिसमें पहला ग्रुप है which is monoamine oxidase inhibitor, जैसे हम कहेंगे कि ये मोनोअमाइन रिलीज प्रोमोटर है, यानी ये रिलीज करवाएंगे, या फिर मोनोअमाइन रीअपटेक इनहिबिटर। सो उसमें आ सकती हैं Amphetamine, डाईमिथाइलिन, डाइऑक्सी मैथएम्फेटामीन जिसे एम डी एम ए कहेंगे, और मिथाइल फेनिडेट आ सकती हैं। उसके बाद एक और सेकंड ग्रुप है जिसे हम कहेंगे कि ये मोनोअमाइन ट्रांसपोर्टर इनहिबिटर या ब्लॉकर है, जिसमें कोकेन आ सकता है। थर्ड ग्रुप है जिसे हम कहते हैं कि five H T two A agonist, या इनको हम कहेंगे दीज आर हैलोसिनोजेंस, और उसमें L S D, lysergic acid, diethylamide, mescaline और डी एम टी जिसे हम कहेंगे डाईमिथाइल ट्रिप्टामीन। और फाइनली एक और फोर्थ ग्रुप है जिसे हम कहेंगे N M D channel blocker, so N M D A glutamate channel blocker, और इनको भी हम कहेंगे कि दीज आर हैलोसिनोजेंस, और उसमें आ सकता है फेंसाइक्लिडीन और कीटामीन। सो cns stimulants के बाद अगर सी एन एस डिप्रेसेंट्स यानी अल्कोहल्स की बात करें तो अल्कोहल्स में एथेनॉल, मेथनॉल और इथाइलिन ग्लाइकोल आ सकते हैं। अगर उन ड्रग्स की बात करें जो कि इन्वॉल्व है ट्रीटमेंट ऑफ एक्यूट अल्कोहलिज्म में तो उसमें डेक्सट्रोज और थायामीन आएंगे, और अगर उन ड्रग्स की बात करें जो कि क्रोनिक अल्कोहलिज्म या फिर, अ, डिपेंडेंस की ट्रीटमेंट में इन्वॉल्व है तो उसमें नेल्ट्रेक्सोन, एकाम्प्रोसेट और डायसल्फिराम आ सकते हैं। इसके अलावा अगर अल्कोहल विड्रॉल में हेल्पफुल ड्रग्स की बात करें तो उसमें थायामीन, डायज़ेपाम, क्लोरडाइजेपॉक्साइड और लोराज़ेपाम आ सकते हैं। और अगर मैथनॉल या फिर इथाइलिन ग्लाइकोल की इंटॉक्सिकेशन हो जाए तो उसकी ट्रीटमेंट में हम एथेनॉल देंगे और फोमेपिजोल देंगे।